तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग 12th class के उर्दू का जो चैप्टर नंबर 9 है, नाम है Bhule bisre geet, इस चैप्टर का टोटल सोल्यूशन करने वाले हैं, यानी कि सारे Objective और सारे Subjective क्वेश्चन का आंसर आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को कंप्लीट करा देने वाली हूँ। ध्यान में रखिएगा कि Bhule bisre geet नाम के इस चैप्टर के जो मुसन्निफ़ है यानी कि राइटर, वो है शफ़ी जावेद, और इस चैप्टर को मैं आप लोग को ऑलरेडी इसके पहले वाले वीडियो में पढ़ा चुकी हूँ। अगर चैप्टर नहीं पढ़े हैं तो ज़रूर पढ़ लीजिए, क्योंकि चैप्टर पढ़े रहेंगे तो आप लोग को पता रहेगा कि कहाँ कहाँ क्या चीज़ बताया गया है और पूरा चैप्टर किस चीज़ के बारे में है, हर एक एक पॉइंट आप लोग को पता रहेगा, तो सारे Subjective और Objective क्वेश्चन का आंसर आप लोग खुद से दे पाएंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। I hope आप लोग चैप्टर पढ़ लिए होंगे तभी आप लोग क्वेश्चन कर रहे हैं। सबसे पहले Objective होगा और उसके बाद से Subjective मैं कराऊंगी। देखिए लिखा हुआ है यहाँ पर ऑलरेडी मारूजी सवालात मा जवाब, यानी कि Objective क्वेश्चन के साथ साथ आप लोगों को आंसर भी मिलेगा। ठीक, और हाँ, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक और छोटी सी रिक्वेस्ट मैं आप सभी लोगों से करना चाहूँगी कि अगर आप लोग चैनल पर नए आए हुए हैं तो चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लें, चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन यानी कि नोटिफिकेशन बेल को दबा ले ताकि मेरी रोज आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। और वीडियो को शेयर कर दे जितना ज़्यादा हो सके अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, आप लोग के जितने भी रिश्तेदार हैं चारों तरफ शेयर कर दे और लाइक कर दे वीडियो को। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर आ चुका है, सैयद अजीज़ अहमद किस ओहदे से सुबुकदोश हुए, यानी कि सैयद अजीज़ अहमद जो है वो किस पोस्ट से रिटायर हुए थे, बताइए। ऑप्शन ए में है चीफ इंजीनियर, बी में है बैंक मैनेजर, सी में है डायरेक्टर जनरल और डी में है प्रिंसिपल। एकदम हलवा क्वेश्चन है, अगर आप लोग चैप्टर पढ़े हैं तो यूं चुटकियों में बता सकते हैं, आंख बंद करके बता सकते हैं कि सैयद अजीज़ अहमद जो है ना वो डायरेक्टर जनरल के पोस्ट से सुबुकदोश हुए थे, यानी कि रिटायर हुए थे। Option number C is the right answer. जवाब में भी यहाँ पर लिखा गया है, इसमें अलिफ बे जीम डाल करके दिया है ऑप्शन, आप लोग इसको ए बी सी डी ही करके समझे। ठीक, दूसरा सवाल, सैयद अजीज़ अहमद का नवासा टेलीविज़न पर क्या देख रहा था? मैं आप लोग को इंपॉर्टेंट समझते हुए बताई थी कि याद रखना है कि सैयद अजीज़ अहमद का जो नवासा है वो टेलीविज़न पर, टीवी पर लो ऑन इंटरनेट नाम का कार्टून देख रहा था। ठीक है, तीसरा सवाल कि रवि रंजन कौन थे? रवि रंजन जो थे ना वो सैयद अजीज़ अहमद के दोस्त थे। Option number C is the right answer. चार नंबर सवाल है आपके स्क्रीन के ऊपर कि डॉक्टर की कौन बात, कौन सी, यहाँ पर सी रहेगा, डॉक्टर की कौन सी बात सुनकर वह सन्नाटे में आ गए? सैयद अजीज़ अहमद जो है ना डॉक्टर की कौन सी बात सुनकर सन्नाटे में आ गए? तो मौत का वक्त करीब है, ये जो डॉक्टर है बोला, क्योंकि सैयद अजीज़ अहमद जो है ना वो नशा भी करते थे, मतलब कि सिगरेट पिया करते थे, तो डॉक्टर बोला कि मौत का वक्त करीब है, यही बात सुनकर वो सन्नाटे में आ गए। तो option number A is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, next question on the screen है कि उनका अपना एक और पुराना साथी क्या था? तो उनका एक और पुराना साथी था ट्रांजिस्टर। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। भूले बिसरे गीतों का प्रोग्राम कितने बजे ख़त्म हो गया? तो ये भी इम्पोर्टेंट समझते हुए मैं आप लोगों को बताई थी, सुबह 7:30 बजे भूले बिसरे गीतों का प्रोग्राम जो है ना वो ख़त्म हो गया। ठीक, आगे बढ़ते हैं।
आप डायरेक्टरी की लाश कब तक कांधों पर लिए फिरेंगे, यह बात किसने कही? तो ये बात कहती हैं उनकी बीवी, ऑप्शन नंबर सी में है बीवी। चलिए आगे बढ़ते हैं फटाफट। आप बहुत काबिल बड़े दानशूर हुआ कीजिए, आपको माली फ़ायदा क्या हुआ? बेटे ने यह बात क्यों कही? माली तंगी की वजह से, option number B is the right answer. बेटा जो है ना, जब सैयद अजीज़ अहमद और उनकी बीवी बात कर रहे होते हैं तो बेटा आता है और बोलता है कि आप बहुत ईमानदार हुआ करते थे, तो आपकी ईमानदारी का क्या फ़ायदा हुआ, कुछ फ़ायदा हुआ? ये बेटा बोलता है, क्योंकि घर में माली तंगी रहती है, मतलब पैसों की तंगी रहती है, पैसे की कमी रहती है, इसी वजह से उनका बेटा इस तरह से बोलता है, बहुत रूडली बात करता है, जो कि एक बाप से बेटे को इस तरह बात नहीं करना चाहिए। और ये बेटे की बात सुनकर बाप जो है ना बहुत ज़्यादा दुखी महसूस करता है और वो वहाँ से चला जाता है कि देखो अपना बेटा होकर इस तरह की बात कर रहा है। आगे बढ़ते हैं 9 नंबर क्वेश्चन कि शफ़ी जावेद कब पैदा हुए? याद रखना है शफ़ी जावेद की पैदाइश हुई थी, मैं आप लोग को बताई भी थी, चैप्टर पढ़ाई थी, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 4 जनवरी 1935, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर दिया है। 10 नंबर क्वेश्चन कि शफ़ी जावेद कहाँ पैदा हुए? तो Muzaffarpur, option number C. Shafi Javed ने कहाँ से एम ए किया? तो Patna university, option number B में दिया है। शफ़ी जावेद का पहला अफसाना कौन सा है? तो आर्ट और तंबाकू उनका पहला अफसाना, पहला कहानी है। शफ़ी जावेद के एक अफसानवी मजमुआ का नाम बताएं, एक कहानी की किताब का नाम बताना है। ऑप्शन में दिया है रात शहर और मैं, यही हो गया सही जवाब। सैयद अजीज़ अहमद ट्रांजिस्टर क्यों ढूंढ रहे थे? तो अकेलापन की वजह से वो ट्रांजिस्टर ढूंढ रहे थे, क्योंकि उनका जो डॉक्टर था वो सिगरेट बोल दिया था कि अब आप लोग, अब आप जो है ना सिगरेट नहीं पिया कीजिए क्योंकि आपका मौत जो है ना बहुत करीब है। इसी वजह से सिगरेट तो छूट ही गया था और रात को लिखते समय वो अकेलापन महसूस कर रहे थे और अकेलापन की वजह से ही वो ट्रांजिस्टर ढूंढ रहे थे। आगे बढ़ते हैं, ट्रांजिस्टर मिल जाने के बाद सैयद अजीज़ अहमद का चेहरा कैसा पाया गया? तो फातहाना चमक थी और अब्दी मुस्कुराहट थी उनके चेहरे पर, फातहाना चमक, होठों पर मुस्कुराहट थी। ठीक, यहाँ पर हो गया ये 15 क्वेश्चन Objective, Objective यहाँ पर कंप्लीट हो गया। अब चलिए स्टार्ट हो रहा है Subjective क्वेश्चन, और Subjective क्वेश्चन में है सबसे पहले मुख्तसर तरीन सवालात, यानी कि वेरी शॉर्ट टाइप क्वेश्चन। सबसे पहला सवाल है कि सैयद अजीज़ अहमद किस ओहदे से सुबुकदोश हुए? तो वो डायरेक्टर और डायरेक्टर जनरल के पौधे ओहदे से क्या हुए थे, सुबुकदोश हुए थे, यानी कि रिटायर हुए थे। उनका नवासा टेलीविज़न पर क्या देख रहा था? लो ऑन इंटरनेट। रवि रंजन कौन थे? पुराने जर्नलिस्ट दोस्त थे। क्या डॉक्टर की बात सुनकर वो सन्नाटे में आ गए? तो हाँ, डॉक्टर की बात सुनकर सैयद अजीज़ अहमद सन्नाटे में आ गए। उनका एक और पुराना साथी ट्रांजिस्टर, ट्रांजिस्टर मिल जाने के बाद उनके चेहरे पर फातियाना चमक थी? तो जी हाँ, बिल्कुल थी, उनके चेहरे पर फातियाना चमक थी, मुस्कुराहट थी होठों पर। भूले बिसरे गीतों का प्रोग्राम कितने बजे ख़त्म हो गया? तो सुबह 7:30 बजे। यहाँ पर 8 गलती से लिख दिया गया है, 7:30 बजे। चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ से स्टार्ट हो रहा है मुख्तसर सवालात यानी कि शॉर्ट टाइप क्वेश्चन। सबसे पहला सवाल कि डायरेक्टर जनरल सैयद अजीज़ अहमद लोगों के जहनों से कैसे फरामोश हो गए? जो डायरेक्टर जनरल सैयद अजीज़ अहमद थे, लोगों के जहन से कैसे फरामोश हुए, मतलब कैसे निकल गए, लोग कैसे उन्हें भूल गए, ये आप लोगों को बताना है। जवाब में देखिए लिखा है कि डायरेक्टर जनरल सैयद अजीज़ अहमद लोगों के जहनों से इसलिए फरामोश हो गए क्योंकि सुबुकदोशी के बाद उन्होंने गाड़ी रखना छोड़ दिया, तो लोगों से मिलना मिलाना कम हो गया, इसलिए लोग भूल गए। वह वह डायरेक्टर जनरल भी थे, वह गोशा नसीब हो गए और नेम प्लेट भी लगाया तो सिर्फ अजीज़ अहमद का, जिसकी वजह से नतीजे में लोग यह भी भूल गए कि वह सैयद वो सैयद ज़ादे भी थे। यहाँ तक कि लोग यह भी भूल गए कि वह अजीज़ अहमद भी थे। मरदूम फरामोशी उस मुकाम इस मुकाम पर पहुँच गई कि अब लोग उनकी ज़ात को भी भूल गए थे। मतलब इनकी खुद की भी कुछ कमी रही थी जिसकी वजह से लोग इनको अपने जहनों से फरामोश कर दिए, क्योंकि जब ये रिटायर हुए थे तो गाड़ी रखना छोड़ दिए, जो इनका गाड़ी था वो बेच दिए ताकि घर का जो खर्चा है वो निकल सके, इसीलिए मिलना मिलाना कम हो गया, लोग और भी ज़्यादा भूलते चले गए, गोशा नसीब ये हो गए, मतलब सिगरेट वगैरह पीने लगे, नेम प्लेट लगाया तो सिर्फ अजीज़ अहमद का लिखवाना चाहिए, डायरेक्टर जनरल सैयद अजीज़ अहमद, तो सिर्फ अजीज़ अहमद लिखाए थे, इसलिए लोग ये भी भूल गए कि ये सैयद ज़ादे हैं, मतलब ये भी लोग भूल गए कि ये सैयद है। ठीक, ये सारी बात थी जिसकी वजह से लोगों के जहनों से डायरेक्टर जनरल सैयद अजीज़ अहमद जो है ना फरामोश हो गए, निकल गए। आगे बढ़ते हैं दूसरा क्वेश्चन कि आप डायरेक्टरी की लाश कब तक कांधे पर लिए फिरेंगे, यह बात बीवी ने सैयद अजीज़ अहमद से क्यों कही, बताना है। देखिए जवाब में लिखा हुआ है कि यह बात बीवी ने सैयद अजीज़ अहमद से इसलिए कही कि डायरेक्टरी डायरेक्टर के अहदे से रिटायर होने के बाद सैयद अजीज़ अहमद तकरीबन बेकार हो गए थे। ठीक है, मतलब डायरेक्टर के पोस्ट से जब रिटायर हुए थे तो लगभग बेकार हो गए थे और उसके इसकी वजह से हुआ ये कि वो धीरे धीरे बीमार भी रहने लगे थे और तंगी तो घर में थी ही, गुजर बसर किसी तरह होती थी और डायरेक्टर साहब सोचते थे कि अब कोई काम भी करेंगे तो वो डायरेक्टर से कमतर ही होगा, मतलब डायरेक्टर के पोस्ट से हटने के बाद वो सोच रहे थे कि अगर मैं कोई दूसरा काम करूँगा तो मेरे लिए वो कमतर होगा, मतलब डायरेक्टर के पोस्ट पर मैं काम कर चुका हूँ और उसके अपेक्षा अगर बात की जाए तो वो जो भी काम मिलेगा वो कमतर होगा। अगर कोई काम मिले डायरेक्टर के पोस्ट के बराबर तो शायद मैं कर लूँ, लेकिन उस तरह का काम इनको अब मिल नहीं सकता था। और यही वजह थी कि लास्ट में उनकी बीवी जो है ना वो तंग आकर बोलती हैं कि कब तक डायरेक्टरी की लाश अपने आप अपने कंधों पर ढोते रहिएगा। ठीक है, ये लास्ट में बीवी बोलती है कि इसी वजह से बीवी ने सैयद अजीज़ अहमद को समझाया कि डायरेक्टरी की लाश कब तक आप कंधे पर धोते रहेंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आप बहुत काबिल और बड़े दानशूर हुआ कीजिए, असल बात यह है कि आपको मादी फ़ायदा क्या हुआ, बेटे ने यह बात क्यों कही। तो यहाँ पर देखिए जवाब में लिखा हुआ है, बेटे ने अपने सुबुकदोश रिटायर डायरेक्टर जनरल बाप सैयद अजीज़ अहमद से यह बात इसलिए कही कि आप ख्वाह बहुत बड़े काबिल और दानशूर हो लीजिए, लेकिन आपको इससे मादी फ़ायदा क्या हुआ, क्या हासिल हुआ। बेटे के कहने का मकसद था कि आप चाहे कुछ कीजिए लेकिन हमें आमदनी से मतलब है, यानी चाहे आप जहाँ से लाकर दीजिए, बाप का मतलब है औलाद के लिए आमदनी का ज़रिया। अगर बेटे को बाप से कोई मादी फ़ायदा नहीं मिला तो बाप का वजूद ही बेकार है। मतलब बेटे का कहना था कि आप जो है हमें पैसे से मतलब है, आप जहाँ से भी आप लाकर पैसे दीजिए। बाप का मतलब होता है औलाद की आमदनी का ज़रिया। बेटे को बाप से कोई मादी फ़ायदा नहीं मिला तो बाप का वजूद ही बेकार है। ये जो है ना बेटे का कहने का मतलब था। और बेटे की इस तरह की बात सुनकर बाप को बहुत ही ज़्यादा दुख लगा और वो जहाँ पर बात कर रहे थे उस जगह को छोड़कर बाहर निकल आए। ठीक है, पूरी कहानी तो आप लोग जानते ही हैं, बताई भी हूँ। चार नंबर क्वेश्चन कि वह ट्रांजिस्टर क्यों ढूंढ रहे थे? जवाब देखिए लिखा हुआ है जवाब में, अपने बेटे और बीवी की अज़ीत आमेज़ सलूक से जब अज़ीज़ अहमद तंग आ गए और फ़िक्र में इस कदर डूबे के एक बार सख्त बीमार पड़ गए, ईसीजी कराया और डॉक्टर को दिखाया तो डॉक्टर ने एक ख़तरनाक बीमारी का इशारा दिया और सिगरेट जो उनका पुराना साथी था जिससे तन्हाई में वो गम गलत किया करते थे, उससे उस पर डायरेक्टर ने मुकम्मल पाबंदी, डायरेक्टर बोल रही हूँ, डॉक्टर ने मुकम्मल पाबंदी लगा दी, यानी कि जो सिगरेट पिया करते थे उस पर डॉक्टर जो है ना पाबंदी लगा दी, अब सिगरेट आपको नहीं पीना है। अब रातों की तन्हाई में लिखने पढ़ने के दौरान उन्हें सिगरेट की जुदाई का कर्ब सताने लगा। अब जब उन्हें सिगरेट मना कर दिया गया था तो रात को जब वो लिखते थे या फिर पढ़ते थे तो अकेलापन महसूस कर रहे थे, सिगरेट की जुदाई उन्हें सताती थी। इस करब को मिटाने और गम गलत करने के लिए उन्हें एक पुराने साथी की याद आई और उनका पुराना ट्रांजिस्टर जो उन्हें दिल की बातें सुनाया करता था, अब वह ट्रांजिस्टर को उन्हें शिद्दत से ढूंढने लगे। ठीक है, यही बात है, लंबा चौड़ा आप लोग का आंसर लिख देना है। अब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है तवील सवालात, यानी कि लॉन्ग टाइप क्वेश्चन। सबसे पहला सवाल है कि अफसाना Bhule bisre geet का तलखीश तल की तलखीश पेश कीजिए। अब अफसाना Bhule bisre geet जो है ना, इसका आप लोगों को खुलासा कर देना है। चलिए देखते हैं, जवाब लिखा है कि ज़ेर निसाब अफसाना Bhule bisre geet शफ़ी जावेद का एक नुमाइंदा अफसाना है जिसमें सुबुकदोशी के बाद तन्हाई के करब पर फ़नी चबकदुस्ती के साथ रोशनी डाला गया है। कहानी कुछ इस तरह है कि सैयद अज़ीज़ अहमद को डायरेक्टर जनरल के ओहदे से रिटायर हुए दस साल का अरसा बीत चुका था। सुबुकदोशी के बाद चंद दिनों तक दफ्तर में उनका आना जाना जारी रहा तो तो मातहत लोगों लोग भी सलाम कलाम करते रहे, लेकिन जब उन्होंने गाड़ी हटा दिया, घर में गोनशी हो गए तो लोगों से मिलना मिलाना भी कम हो गया। यहाँ तक कि अज़ीज़ अहमद ने घर में नेम प्लेट भी सिर्फ अज़ीज़ अहमद का लगाया था। इससे नुकसान हुआ कि रफ्ता रफ्ता पहले लोग यह भूले कि अज़ीज़ अहमद कोई डायरेक्टर भी थे और फिर यह भूल गए कि सैयद अज़ीज़ अहमद जो है ना वो सैयद ज़ादे भी थे। यहाँ तक कि एक वक्त ऐसा आया कि लोग यह फरामोश कर गए कि अज़ीज़ अहमद नाम का कोई आदमी भी था। अब अज़ीज़ अहमद सिर्फ चचा या नाना जान रह गए थे। यही सब लंबा चौड़ा जो कि मैं आप लोगों को कहानी बताई हूँ, आप अपने शब्दों में अपने अल्फाज में लिख सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि जिस तरह ये आंसर इतना लंबा चौड़ा लिखा है आप लोग भी इतना लंबा चौड़ा लिखेंगे, आप लोग अपने अल्फाज में लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। दूसरा क्वेश्चन देखिए, सैयद अज़ीज़ अहमद के किरदार पर अपने ख़यालात कलम बंद कीजिए। सैयद अज़ीज़ अहमद के कैरेक्टर किरदार पर आप लोगों को अपना ख्याल पेश करना है। तो जवाब देखिए लिखा है कि पेश नज़र अफसाना Bhule bisre geet शफ़ी जावेद की शफ़ी जावेद की फ़नकाराना सलाहियत का उम्दा नमूना है। इस अफसाने में सैयद अज़ीज़ अहमद मरकज़ी किरदार हैं। अफसाने के सारे किरदार इसी किरदार के इर्द गिर्द घूमते हुए नज़र आते हैं। सैयद अज़ीज़ अहमद अपने उरूज के ज़माने में डायरेक्टर जनरल के पुरवकार ओहदे पर नज़र आते हैं। उस पुरवकार ओहदे से सुबुकदोश होने के बाद रफ्ता रफ्ता लोगों के हाफजे से फरामोश होने लगते हैं। इसके अलावा सैयद अज़ीज़ अहमद बेटा, बीवी और नवासे के गलत रवैये और सफ़ाकाना सलूक और बेरहमी को नहायत शिद्दत से महसूस करते हैं। आगे देखिए लिखा हुआ है कि किसी बड़े ओहदे से रिटायर कर जाने वाला एक ऐसा शख्स अपनी गुज़श्ता ज़िंदगी के उसूल पसंदी और ईमानदारी और तर्ज रहाइश के मुतालिक अपनों के दिल आज़ार और तंज व तमस्ख़ुर के को बर्दाश्त करता है। अपनी बढ़ती हुई तन्हाई की कर्ब का मदावा फेंकी हुई एक बेकार शई ट्रांजिस्टर ट्रांजिस्टर में ढूंढता है। यह इसी शख्स की ज़िंदा दिली की पूरा पुरअसर कहानी है। अज़ीज़ अहमद इस कहानी का एक ज़िंदा और मुतहर्रिक किरदार है। ये लंबा चौड़ा आप लोग का आंसर लिख देना है। आगे बढ़ते हैं फटाफट। तीसरा क्वेश्चन, कि इस अफसाने की रोशनी में शफ़ी जावेद की अफसाना निगारी पर इजहार ख्याल कीजिए। यहाँ पर आप लोग को बताना है Bhule bisre geet नाम की रोशनी में, इस अफसाने, इस कहानी की रोशनी में शफ़ी जावेद की अफसाना निगारी पर आप लोगों को अपना इस ख्याल का इजहार करना है कि शफ़ी जावेद किस तरह का अफसाना लिखते हैं और उनके अफसाना निगारी में, उनके अफसाना में कौन कौन सी खूबियाँ पाई जाती हैं, ये आप लोगों को बताना है। जवाब देखिए लिखा है कि उर्दू अफसाना निगारी के अफ़क और ख़ुसूसन सूबा बिहार के क्लासिकल अफसाना निगारों में शफ़ी जावेद ने अपनी एक पुख्ता शनाख्त बनाई है। इसके ज़्यादातर अफसाने उनके, इसके मैं पढ़ रही हूँ, उनके ज़्यादातर अफसाने अदब बराए ज़िंदगी के नुमाइंदगी करते हुए नज़र आते हैं। ज़ेर नसब, ज़ेर नज़र, ज़ेर निसाब अफसाना Bhule bisre geet को भी इसी ज़ुमरे का अफसाना समझना चाहिए, जिसमें शफ़ी जावेद ने मौजूदा अहद के बदलते हुए हालात की रोशनी में आज के सुलगते मसाइल पर बसीरत मंदाना रोशनी डाली है और मुलाजमत पेशा लोगों की सुबुकदोशी के बाद बेकारी, तन्हाई और अपनों की अज़ीयतनाक बदसलूकी के कर्ब की पैकर तराशी की है। तो ये लंबा चौड़ा आप लोगों को आंसर लिख देना है। आगे देखिए लिखा गया है यहाँ पर अफसाना Bhule bisre geet की खुदनविश तो आना ही आप बीती नज़र आती है, मतलब ऐसा लगता है कि ये कोई सवाना है, बायोग्राफी है उस तरह। यही वजह है कि माजी की रो रोमानवी यादें शफ़ी जावेद की अफसानवी फ़िक्र का माहौल नज़र आती है। माजी के वाक़ात को मौजूदा अहद से नीम फ़लसफ़ाना अंदाज़ में जोड़ते हुए वो अपने माजी मतलब गुजरे हुए ज़माने को याद करते हैं, फ्लैशबैक की तरह उन्हें जितना भी चीज़ें उनके उनको बहुत डायरेक्टर जनरल के पोस्ट से जितना भी डायरेक्टर जनरल के पोस्ट पर वो जब थे तो उनको जितना भी रिस्पेक्ट मिलता था, लोग उन्हें सलाम आदाब करते थे, वो सब फ्लैशबैक की तरह उनको याद आता है, ठीक है। वही सैयद सैयद अजीज़ अहमद की कहानी इसमें बताई गई है जो कि मेन कैरेक्टर है। तो आई होप यहाँ तक आप लोग को समझ में आ गया होगा। यहाँ पर फाइनली हो जाता है Objective प्लस Subjective question का आंसर कंप्लीट। टोटल Solution आज के इस वीडियो में हो गया चैप्टर नंबर 9 का। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट में पूछ लीजिए, हो सकेगा तो मैं अगले वीडियो में उस कंफ्यूजन को क्लियर कर दूँ। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई समझ में आए तो कमेंट में लिख कर बताएं कि हाँ चीज़ें समझ में आई है। उसके साथ साथ वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो फटाफट लाइक कर दे, फटाफट जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर भी कर दे। लाइक एक बार करना है, शेयर जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा कर सकते हैं अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास। अगर आप लोग चैनल पर नए आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। चलिए तो आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।